दूस्तों शुरुआत हो चुपी है 2022 के एक और न्यू मन्त अप्रील की और टाइम आ गया है टॉप 10 बेस्ट एंड्रोइड एप्स के न्यू एपिसोड का जिसमें आज आपको मिलने वाले हैं 10 ऐसे बेस्ट एंड्रोइड के एप्स जो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं तो वो एप्स कौन से हैं जानने के लिए इस वीडियो पैंट तक बने रहे हैं तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप दे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जो इस लिष्ट में पहले नमबर पर एप है उसका नाम है एडप्टिव कंट्रोल ये एक ऐसा एप है जिसके थूँ आप अपने किसी भी एप के लिए एक स्पेस्फिक या कस्टम सेटिंग कर सकते हो लाइ तो जो इस लिष्ट में दूसरे नमबर पर एप है उसका नाम है स्टेटस बार आइकन हाइडर ये एक ऐसा एप है जिसके थूँ आप अपने स्टेटस बार में से अन्वांटेड आइकन को हाइड कर सकते हो इस तरीके से जो आपका स्टेटस बार रहेगा वो काफी क्लीन इस एप में आपको स्टेटस बार के सारे आइकन देखने को मिल जाएंगे एक्जामपल के तोर पे अगर आप स्टेटस बार में से वाइफाई या ब्लूथूथ का आइकन हाइड करना चाहते हो तो यहां से आप उनको सिंपली आफ करके हाइड कर सकते हो तो जो इस पसंद से अपने आइकन को कस्टमाइज कर सकते हो यहां तक कि इस एप में आपको दूसरों के भी डिजाइन आइकन देखने को मिल जाएंगे जिने आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हो तो आइकन को कस्टमाइज करने के लिए काफी बढ़िया आप है आप इसको एक बा वालपेपर देखने को मिल जाते हैं अब इसके डवलपर ने मुझे इसके 20 प्रोमो कोड प्रोवाइट किये हैं जिसमें से 10 प्रोमो कोड ऐसे हैं जिनका यूज करके आप इसके फुल प्रीमियम वरजन को अनलॉक कर सकते हो और जो अदर 10 प्रोमो कोड हैं उनका यूज करके आप 100 कीज फ्री में ले सकते हो जो कि आपको live wallpaper डाउनलोड करने में help करेंगे तो अगर आपको इन दोनों में से जो भी प्रोमो कोड चाहिए उसके लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करके मुझे Instagram पे follow करके message करना वहाँ पे मैं आपको प्रोमो कोड दे दूँगा तो जो इस list में पांचवे नमबर पे app है उसका नाम है reprise ये एक ऐसा app है जो Amazon के किसी भी product के price कम होने पे आपको notification भेजता है जैसे आपने यहाँ पे कोई product सर्च किया जिसकी price 21,000 है पर आप चाहते हो कि इसकी price जब 18,000 हो तो आपको notification मिले तो simply आपको उस product पे tap करना है और plus पे tap करके track product पे click करना है अब आपको यहाँ 18,000 या जितनी भी price आप चाहते हो वो price आपको enter कर देना है और उसके बाद track product पे click कर देना है अब जैसे ही उस product की price उतनी होगी जितना आपने set किया है तो आपको यह app notification भेज देगा आप चाहें तो इसमें price chart को भी देख सकते हो तो जो इस list में 6 number पे app है उसका नाम है native alpha native alpha एक बहुत ही simple app है पर बहुत ही useful है यह एक ऐसा app है जो कि आपके किसी भी website का professional level पे एक app जैसा shortcut बनाता है जिसे आप simply एक click में access कर सकते हो आपको बस यहाँ पे URL enter करना है उसके बाद से आपके home screen पे उस website का एक app जैसा shortcut देखने को मिल जाएगा आप चाहें तो इसके icon को change कर सकते हो उस website के लिए कुछ specific setting कर सकते हो तो बहुत ही सही app है आप इसको एक बार जरू try करना तो जो इस list में सातवे नमबर पे app है उसका नाम है खाली जेब खाली जेब एक ऐसा app है जो कि specially youth के लिए design किया गया है इसमें आपको बहुत important तीन features देखने को मिल जाते है सबसे पहले में आपको simple way में UPI के through payment करने का option मिलता है दूसरे में आपको bill split करने का feature मिलता है और यहां तक की तीसरे में आपको एक membership का plan मिलता है जिसको अगर आप लेते हो तो उस plan में आपको आपके favorite brands पे अच्छे खासे coupons और discount देखने को मिल जाते हैं like beokoof.com, coin.dcxgo, udemy और भी बहुत सारे अब इसके developer ने आप logo के लिए एक promo code provide किया है जिसे अगर आप यूज करते हो तो आपको इसका 3 महीने का member से free में मिलेगा तो काफी सही app है और सबसे बड़ी बात कि इसके developers Indian है तो आप इस app को एक बार जरू try करना तो जो इस list में 8 नमबर पे app है उसका नाम है Android Touch Bar इस app में आपको Macbook की तरह screen की नीचे एक touch bar देखने को मिल जाता है जिसके तुरू आप phone के brightness, volume और भी बहुत सारे settings को control कर सकते हो अब आज कल के phone की screen काफी बड़ी आ रही है तो उस case में ये जो app है ये आपके लिए काफी useful होने वाला है तो आप इसको एक बार जरू try करना तो जो इस list में 9 नमबर पे app है उसका नाम है Remix अगर आप भी emojis के साथ experiment करना पसंद करते हो तो ये app आपके लिए काफी सही होने वाला है क्योंकि इस app में आप 2 random emoji को मिला कर एक नई emoji बना सकते हो और उनको as a sticker WhatsApp और Telegram पे add करके अपने दोस्तों के साथ share कर सकते हो तो काफी fun app है आप इसको एक बार जरू try करना तो जो आज की लिस्ट में आखरी यानि दस्वे नमबर पे app है उसका नाम है apk extractor ये एक ऐसा app है जिसके तुरू आप अपने किसी भी installed app को extract करके उसका apk file अपने storage में save कर सकते हो और आप चाहो तो उस apk file को किसी के साथ share भी कर सकते हो तो काफी useful app है जिसका यूज करके आप अपने सारे installed apps के apk files को अपने storage में save कर सकते हो तो आप इसको एक बार जरू try करना तो ये थे top 10 best android apps of this month I hope ये apps आपको पसंद आये होंगे I hope ये video आपको पसंद आये होगी अगर ये apps आपको पसंद आये हों तो इस video को like कीजिएगा इन 200 apps में से कौन सा app आपको सबसे बढ़िया लगा comment में जरूर बताईगा और ये video अपने उन दोस्तों के साथ share कीजिएगा जो हमेशा नए नए app को try करना पसंद करते हैं तो ये video के लिए बहुत ही helpful होने वाली है तो ये video के साथ जरूर share कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन पे press करके और पे tap कर लीजिएगा ताकि future में मैं जब भी कोई ऐसी interesting take और customizing वाली video upload करूँ तो उसका notification आपको फटा फट मिल सके तो तब तक के लिए thanks और watching मिलते हैं नए वीडियो के साथ see you soon